स्वागत है आप सभी का इस नए लेक्चर में। तो इस लेक्चर में हम नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट स्टार्ट करेंगे, जो कि है हमारा अब fifth stop fifth top topic design of slab. तो आज तक हमने फोर्थ टॉपिक कंप्लीट किया, design of shear reinforcement and bond, ये तो कंप्लीट किया है हमने। तो अब हम नेक्स्ट टॉपिक देखेंगे इससे आगे के लेक्चर में। तो DESIGN OF SLABS हम स्टार्ट करेंगे। तो चलो करते हैं। फिफ्थ टॉपिक चल रहा है हमारा सिलेबस का। तो unit number five design of slab. तो इस चैप्टर में हम पूरा का पूरा स्लैब कैसे डिजाइन करते हैं वो देखेंगे। तो वेटेज ऑफ मार्क्स 14 मार्क्स के लिए यह चैप्टर आता है एग्जाम में। तो इस पर आज तक ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम थ्री क्वेश्चन नहीं आया इस पर। थ्री प्रॉब्लम्स आते हैं, टू प्रॉब्लम्स और एक और के लिए भी आ जाता है। तो टू प्रॉब्लम्स हमको सॉल्व करने पड़ते हैं, जो कि एट मार्क्स के लिए और सिक्स मार्क के लिए भी आ जाता है कभी कभी बार। तो चलो इस टॉपिक की है देखते हैं। तो सबसे पहले हम सिलेबस देखते हैं कि इस टॉपिक में हम क्या क्या सिलेबस कवर करेंगे। तो मैं आपको रीड आउट करके दिखाता हूँ सबसे पहले पूरा का पूरा सिलेबस, और इसके बाद में हम इसके ऊपर चर्चा करेंगे। तो 5.1, 5.1 में क्या है, slabs, support conditions, IS specification regarding main steel, distribution steel, spacing and cover for reinforcement, effective span, minimum reinforcement. तो ये सभी पॉइंट हम 5.1 में कवर करेंगे। क्या क्या कवर करना है, slab support conditions, IS specifications, main steel कितना होता है, डिस्ट्रीब्यूशन स्टील स्लैब में कितना होता है, डिस्ट्रीब्यूशन स्टील किसे कहते हैं, मेन स्टील किसे कहते हैं, स्पेसिंग क्या होती है, एंड कवर फॉर एनफोर्समेंट के लिए कवर कितना होता है स्लैब के लिए, अकॉर्डिंग टू डिफरेंट कंडीशन के अनुसार डिफरेंट कवर हम यूज करते हैं, तो वो भी देख लेंगे। इफेक्टिव स्पैन कितना होता है, ये तो हमने पहले ही डिस्कस किया है इफेक्टिव स्पैन, फिर भी यहाँ पर देखेंगे स्लैब के लिए कितना होता है according to type of slab. Minimum reinforcement कितनी होती है स्लैब में, ये भी हम डिस्कस करेंगे 5.1 में। तो 5.2 में क्या है, limit state of serviceability for slabs for deflection criteria only. तो डिफ्लेक्शन क्राइटेरिया हम देखेंगे इसमें। 5.3 क्या है, design of one way and cantilever slab including development length check only. तो 5.3 में हम देखेंगे कि वन वे स्लैब कैसे डिजाइन करते हैं। मीन्स जो भी आपको, तो आप फर्स्ट बार ही होंगे आप, तो आपको वन वे टू वे जब भी हम टाइप देखेंगे स्लैब के तो आपको समझ में आ जाएगा कि वन वे स्लैब कैसा होता है, टू वे स्लैब का कौन सा होता है। तो वन वे स्लैब हम डिजाइन करेंगे, मीन्स उसकी डेप्थ हम डिटरमाइन करेंगे, उसमें कौन कौन रेनफोर्समेंट हम निकालेंगे, कितने एम एम के बार स्पेसिंग निकालेंगे। तो ये सभी चीज़ें हम 5.3 में निकालेंगे फॉर वन वे स्लैब और कैंटिलीवर स्लैब के लिए।
और 5.4 में design of two way slab, हम टू वे स्लैब डिजाइन करेंगे विथ फोर एज डिसकंटिन्यूस, उसके फोर एजेस डिसकंटिन्यूस होंगे, उस टाइप का हम टू वे स्लैब डिजाइन करेंगे। And provision of torsion reinforcement at corners as per I S four five six two thousand, table number twenty six case nine only, check for deflection only. तो हम टू वे स्लैब में कौन कौन सा स्लैब डिजाइन करेंगे, रिस्ट्रेंडेड और नॉन रिस्ट्रेंडेड स्लैब हम डिजाइन करेंगे। तो ये पूरा का पूरा सिलेबस हुआ इस चैप्टर का। आने वाले सभी लेक्चर में हम ये सभी पॉइंट्स कवर करेंगे। तो उसके पहले हम डिस्कस करेंगे कि स्लैब के टाइप बहुत ज़्यादा होती है, बहुत टाइप होते हैं स्लैब के। तो सिंपली वन वे में भी सिंपली कंटिन्यूस होता है, कैंटिलीवर स्लैब होता है, टू वे में भी नाइन टाइप के स्लैब होते हैं, नाइन टेन स्लैब टाइप के स्लैब होते हैं। फिर आप, फिर भी आपको एम एस बी टी ने सिलेबस में सिर्फ थोड़े ही स्लैब लिया है, मीन्स सभी सभी टाइप डिजाइन करने नहीं लिए, सिर्फ वन वे में जो भी है वो सिर्फ सिंपली सपोर्टेड लिया है और टू वे स्लैब में सिर्फ रिस्टेंडेड और नॉन रिस्टेंडेड और कैंटिलीवर स्लैब लिया है। तो उतना ही हम देखेंगे डिजाइन। तो चलो सबसे फर्स्ट पॉइंट हम स्टार्ट करेंगे इस लेक्चर का 5.1। तो सबसे पहले हम डेफिनेशन देखेंगे कि स्लैब किसे कहते हैं। A slab is a two-dimensional flat structured element having thickness small compared to its other two dimensions. It's provide a working flat surface or a roof covering in buildings. Means क्या होता है, आपको मैं इस इमेज से एक्सप्लेन करता हूँ। जो आप इस कॉलम और इस बीम पर जो भी आप ये देख रहे हैं तो इसे हम क्या कहते हैं, स्लैब कहते हैं। स्लैब तो आपने देखा ही होगा और आपको तो पूरा मालूम होगा कि स्लैब किसे कहते हैं। सिर्फ आपको अभी पता चल जाएगा कि स्लैब की कौन कौन से टाइप होते हैं और स्लैब डिजाइन कैसे करते हैं। तो इसे हम स्लैब कहते हैं और इसे टू डायमेंशनल एलिमेंट होता है। स्लैब जो होता है वो टू डायमेंशनल होता है। ये अगर मान लो इसकी लेंथ है और इसकी ये विड्थ हो चुकी, तो इसकी जो थिकनेस होती है ना वो बहुत कम होती है as compare to its length और इट्स विड्थ। कंपेयर थिकनेस जो होती है वो कम होती है, इसलिए हम जब भी स्लैब मेजर करते हैं तो हम सिर्फ दो टू ही डायमेंशन लेते हैं, तो इसलिए इसे हम क्या कहते हैं, टू डायमेंशनल, टू डायमेंशनल कहते हैं स्लैब को। तो ये हो चुका स्लैब के बारे में। और इसे हम रूफ कवरिंग करता है, जो भी छत होता है तो उसे कवर करता है, तो इसे हम स्लैब कहते हैं, तो इसे स्लैब बोलते हैं। तो ये तो हो चुकी डेफिनेशन ऑफ द स्लैब की। तो इस लेक्चर में बस इतना ही। नेक्स्ट लेक्चर में हम क्लासिफिकेशन ऑफ स्लैब देखेंगे। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट लेक्चर में।